pyaz ka paratha बनाने के लिए 300 ग्राम आटे में आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच नमक या नमक स्वाद के अनुसार डालें, दो चम्मच रिफाइन या फिर घी डाल दें, इससे पराठे अच्छे खस्ता बनेंगे। थोड़ा सा ताज़ा बारीक कटी हुई हरी धनिया डाल दें, दो मीडियम आकार के प्याज बारीक कटे हुए और दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। मिर्ची आप अपने तीखे के अनुसार भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच अजवाइन डाल के सभी चीज़ों को हाथ से अच्छे से मिला लें। अब आप इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका आटा गूँथ लें। तो ये हमारा आटा गूँथ के तैयार है। अब हम आटे में से एक लोई तोड़ेंगे। अब आप इस लोई को सूखे आटे में लपेट लें। उसके बाद आप इसे बेल लें। अब आप तवे पर पराठा डाल दें और दोनों तरफ रिफाइन या फिर घी लगा के अलट पलट के इसे सेक लें। और ये हमारा pyaz ka paratha तैयार है गर्मा गर्म सर्व करने के लिए।